हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे और अपनी प्रिपरेशन को एक बहुत ही अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। GATE 2023 आने ही वाला है डियर, और वैकेंसी की भरमार आपको पता है, कंटिन्यू वैकेंसी अनाउंस हो रही है। और एक और वैकेंसी अपडेट आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। ये वैकेंसी अभी आ, दो दिसंबर को ही आई है, मतलब जस्ट दो दिन पहले, और इसका एप्लीकेशन फॉर्म कल से ही स्टार्ट हुआ है, मतलब तीन दिसंबर से जस्ट स्टार्ट हुआ ही है। ये वैकेंसी है Damodar valley corporation, ठीक है, Damodar valley corporation का ये वैकेंसी है। और डियर इसमें recruitment किया जा रहा है graduate graduate engineer training through GATE 2022, GET graduate engineer training का recruitment है थ्रू GATE 2022 स्कोर कार्ड। तो देखो डियर, कंटिन्यू वैकेंसी आई रही है और 2024 में तो इलेक्शन भी है, तो भैया अगले साल तो बहुत वैकेंसी आने वाली है। ये जो डेढ़ साल है ना, डेढ़ साल का ही जो पीरियड है, 2023 वाला पूरा पीरियड और 24 के स्टार्टिंग के पाँच छः महीने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। GATE 2023 और 24 का अच्छे से प्रिपरेशन करिए, क्योंकि GATE 2023 और 24 के बेसिस पे बहुत सारी वैकेंसी आएंगी। 2022 के बेसिस पे कंटिन्यू आई रही हैं और आप देख रहे हो बहुत सारी कंटिन्यू वैकेंसीज आ रही हैं, तो ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है डियर आप लोगों के लिए। तो Damodar valley corporation इस वैकेंसी के बारे में बात करते हैं, कौन कौन सी ब्रांचेज एलिजिबल हैं, कब फॉर्म भरना है, कैसे recruitment प्रोसेस है, क्या जो क्वालिफाइंग मार्क्स हैं, क्या क्वालिफाइंग डिग्री है, वो सारी चीज़ों के बारे में बात करते हैं। कौन सी ब्रांच में कौन सी वैकेंसी है, कितने नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं, उन सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं। तो डियर ये तो कंफर्म हो ही गया है, ये आपका GATE 2022 के स्कोर कार्ड के बेसिस पे Damodar valley corporation GET graduate engineer training को रिक्रूट करने जा रहा है। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें डियर, तो नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे देखिए आप, Mechanical के लिए जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है that is 27, ठीक है। कैटेगरी वाइज यहाँ पे अलग अलग दे रखा है। इलेक्ट्रिकल के लिए 45, Civil के लिए 9 वैकेंसी है, C and I 9 vacancy, IT 5, communication 5, ठीक है। और पे स्केल भाई हैंडसम पे स्केल है, as per seventh pay revision 56,100 to 1,77,500, pay matrix level 10। और एज लिमिट यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा 29 ईयर है, मैक्सिमम एज लिमिट 29 ईयर है, मतलब जो 2022 दिए हैं मेरे को लगता नहीं उनतीस साल क्रॉस करे होंगे, जस्ट अभी तो दिए हैं, है ना। तो 29 साल अपर अपर एज है, इससे ज़्यादा एज के हो तो आप इसे नहीं भर सकते। तो आपको पता चल गया डियर, काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, 27, 45, 9, CI में 9, IT में 5, कम्युनिकेशन में 5, ठीक है। तो Mechanical, इलेक्ट्रिकल, इन सारी ब्रांचेस के लिए आप, आपको एक सुनहरा मौका मिल रहा है GATE 2022 के स्कोर कार्ड के बेसिस पे, ठीक है। The projected, देखो ना यहाँ पे ये बैकलॉग वैकेंसी है पहली बात, और दूसरी बात ये लिखा है the projected vacancies indicated above may increase decrease depending upon the future requirement and in the discretion of the DVC management. Vacancy थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है बट नहीं होता है, बहुत कम चांसेस में होता है। और age relaxation government of India के रूल्स के हिसाब से आपको मिल जाएगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर लेते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया, क्या आप एलिजिबल हैं या नहीं। तो वैलिड मार्क्स इन GATE 2022 साफ साफ लिखा हुआ है, GATE का जो स्कोर कार्ड है वो आपके पास होना चाहिए। देखो नोट पॉइंट हाईलाइट करके लिखा हुआ है, please note that only GATE 2022 marks out of 100 are valid for this recruitment process. The GATE marks of 2021 और prior to that are not valid. सिर्फ 2022 का GATE स्कोर कार्ड के बेसिस पे ही होगा, 2021 या उससे पहले के स्कोर कार्ड के बेसिस पे सिलेक्शन नहीं होने वाला। तो आप क्वालिफाई इसके अंदर अपीयर हो सकते हैं, एलिजिबल हो सकते हैं अगर आपके पास GATE 2022 का स्कोर कार्ड है। और क्वालिफाइंग जो है ना आपके पास डिग्री भी दे रखी है कि आप इन इनमें दिए हुए हैं, GATE का जो पेपर है इनमें दिए हुए हैं। जीईटी Mechanical वाली पोस्ट के लिए आपके पास Mechanical इंजीनियरिंग का GATE का स्कोर कार्ड होना चाहिए। जीईटी इलेक्ट्रिकल वाली पोस्ट के लिए आपके पास इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का GATE का स्कोर कार्ड होना चाहिए। ME पेपर में आप अपीयर हुए होंगे तो आप उसमें एलिजिबल हैं। अगर आप ई पेपर में एलिजिबल हुए थे GATE 2022 में तो आप इसमें एलिजिबल हैं। अगर आप Civil जीईटी Civil की पोस्ट की बात करें तो CE पेपर का जो कोड था उसमें अपीयर होना चाहिए। अगर सीआई की बात करें तो आप इंस्ट्रूमेंटेशन सीआई जो वैकेंसी आई है सीआई वाली जीईटी सीआई, इसमें इंस्ट्रूमेंटेशन वाले बच्चे अलाउड है, जिन्होंने आईएन से पेपर दिया था वो अलाउड हैं। आईटी के लिए सीएस वाले बच्चे अलाउड है और कम्युनिकेशन के लिए ईसी वाले बच्चे अलाउड है। जिन्होंने इस इन कोर्स में पेपर दिए हैं वो इन वैकेंसीज के लिए अलाउड हैं, एलिजिबल हैं। बात समझ में आ रही है, ठीक है। और अपर एज लिमिट 29 ईयर है, इससे ऊपर नहीं जाएगा। और एज रिलैक्सेशन भी है according to government of India rules, उनके हिसाब से आपको एज रिलैक्सेशन भी मिला है। क्वालिफाइंग असेंशियल जो क्वालिफिकेशन है, जो डिग्री की बात करें तो जीटी Mechanical के लिए आपके पास फुल टाइम बैचलर डिग्री होनी चाहिए। इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी है ना, mechanical production, industrial production, industrial engineering, thermal, mechanical automation, power engineering from recognised university. और एक और चीज लिखी हुई है, with not less than 65% marks for general, OBC, NCL, EWS, non creamy layer. General, OBC, EWS, non creamy layer category में है तो आपके पास बीटेक का जो एवरेज परसेंटेज है 65% से कम नहीं होना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे बहुत सारे बच्चे बाहर हो जाने वाले हैं, 65% से कम नहीं होना चाहिए। And 60% marks for SC ST in aggregate of all the year semester as per conversion formula of the concerned university और इंस्टीट्यूशन। तो 65 और 60% ये भी आप ध्यान रखिएगा, GATE 2022 का वैलिड स्कोर कार्ड, साथ साथ में कॉलेज में 65% अगर जनरल से हैं, एस सी एस टी से है तो 60% होना चाहिए। ये सेम क्राइटेरिया यहाँ पे इलेक्ट्रिकल ब्रांच वालों के लिए भी है, Civil ब्रांच वालों के लिए भी है, है ना, सी एस वालों के लिए भी है। रिलैक्सेशंस जो हैं वो आपको यहाँ पे जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के हिसाब से रिलैक्सेशन मिलेंगे, जैसे आपको लिखा हुआ है अपर एज लिमिट में ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए 3 ईयर का एज रिलैक्सेशन है, एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए 5 ईयर का है, पीडब्ल्यूडी जो फिजिकल हैंडीकैप्ड है उनके लिए 13 ईयर 15 ईयर का एज रिलैक्सेशन है, ईडब्ल्यूएस वालों के लिए 10 ईयर का रिलैक्सेशन है। तो ये जो गवर्नमेंट इंडिया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स हैं उनके हिसाब से आपको मिल रहा है। तो डियर एक बहुत ही मैं बता सकता हूँ कि एक हैंडसम पैकेज है और एक बहुत इंपॉर्टेंट वैकेंसी है। अगर अपन बात करें, अगर आपके पास GATE 2022 का स्कोर कार्ड है और आपके बीटेक में 65% है, ये पूरा जो इसका डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट है आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से मिल जाएगा।
अब अपन ये बात करते हैं कि सिलेक्शन कैसे होगा। सिलेक्शन कैसे होगा, तो सिलेक्शन का क्राइटेरिया देखते हैं। रुकिए, सिलेक्शन का क्राइटेरिया ये रहा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है डियर, यहाँ पे समझिए। वेटेज ऑफ डिफरेंट पैरामीटर्स। देखो सबसे पहले आपका GATE 2022 के स्कोर कार्ड के बेसिस पे स्क्रीनिंग होगा। अगर आप उसमें हैं आ गए तो फिर आपको पर्सनल इंटरव्यू और जीडी के लिए बुलाया जाएगा। अब सुनिएगा, the final merit list will be prepared based on the following weightage. GATE 2022 marks out of 100, final merit list जो बनाई जाएगी उसमें 85% वेटेज लिया जाएगा GATE 2022 के मार्क्स का। ग्रुप डिस्कशन जो 50 नंबर का होगा और पर्सनल इंटरव्यू 50, मतलब टोटल 200 मार्क्स का हो गया। 100 नंबर का GATE, 50 का ये, 50 का ये, 200 मार्क्स का टोटल हो गया आपका। तो 100 मार्क्स में से आपके जो मार्क्स आए उनका 85% वेटेज लिया जाएगा। जीडी में जो आउट ऑफ 50 का है उसका 3% वेटेज लिया जाएगा, मतलब जीडी ग्रुप डिस्कशन जो है, और पर्सनल इंटरव्यू का जो 50 मार्क्स का होगा इसका 12% वेटेज लिया जाएगा। इस तरीके से टोटल 100% वेटेज है। तो 85% भाई भारी है ना, ये भारी है, समझ में आ रहा है। तो GATE में अच्छा मार्क्स है तो सेलेक्ट हो जाओगे। तो 85% जो है आपका GATE 2022 का जो मार्क्स है उसका, 3% जीडी का और 12% पर्सनल इंटरव्यू का मिला के फाइनल मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी। लेकिन एक और बात है इसमें, वो बात बहुत गहरी है इसमें, एक बात समझिए आप, इसको आगे पढ़िए। इसमें ये बोला है candidate must qualify in personal interview separately in order to be considered for the नौकरी। आपको सेपरेटली पर्सनल इंटरव्यू क्वालिफाई करना ही पड़ेगा। अब सर उसका परसेंटेज क्या है, तो qualifying percentage for different categories as are mentioned below. General, OBC, non creamy layer, EWS के लिए 50% है टोटल मार्क्स का। पर्सनल इंटरव्यू सो 50 नंबर का था, तो आपको पर्सनल इंटरव्यू में 25 नंबर तो लाने ही पड़ेंगे। 25 नंबर से ऊपर आओगे तो आपका नाम फाइनल लिस्ट में दिखेगा, नहीं तो नहीं दिखेगा। आप चाहे GATE में कितने भी मार्क्स अच्छे हो, आपने जीडी कितना भी अच्छा दिया हो, पर्सनल इंटरव्यू में अगर आपने 50% स्कोर नहीं करा तो फाइनल लिस्ट से आपका नाम हटा दिया जाएगा, ठीक है। और S C S T P W D के लिए 40% क्राइटेरिया है, मतलब इनको 20 नंबर लाने पड़ेंगे और अनरिजर्व्ड वाले को 25 नंबर लाने पड़ेंगे। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। फाइनल मेरिट लिस्ट तीनों का वेटेज है, GATE 2022 score card, personal interview और ग्रुप डिस्कशन। लेकिन ये लिखा हुआ है कि एक तो देखो GATE से पहले भरने से पहले देख लेना भाई 65% या 60% तो नहीं है कि नहीं है बीटेक में, भर दिया, अब आपका नंबर आ गया तो पर्सनल इंटरव्यू को फोड़ना है, उसमें 50% मार्क्स आने चाहिए, तब जाके आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम आएगा। तो ये सारी कंडीशंस हैं, ये सारे सिलेक्शन के क्राइटेरिया हैं जो मैंने आपको डिटेल्ड में यहाँ पे समझा दिए हैं, ठीक है। और इसका फॉर्म जो है उसका फी का अगर बात करें, candidate belonging to general, OBC, EWS category are required to pay a non refundable application fee of 300 rupees only.
Through online mode only SBI collect, the bank charges are applicable, have to borne by the candidates. SC ST और PWD के लिए ये जो है exempted from the payment of application fee. General, EWS, NCL, non creamy layer, इन लोगों के लिए तीन सौ रुपये का फ़ी है। बाकी S C S T P W D के लिए कोई फ़ी नहीं है। तीन सौ रुपये का फ़ी है, एस बी आई के थ्रू ऑनलाइन एप्लीकेशन हो जाएगा आपका, ठीक है। अब डियर ये भी आपको ध्यान रखना है कि इसका लास्ट डेट जो है ना इकतीस दिसंबर है, thirty first December two zero two two. New year बनाने से जस्ट पहले इस फॉर्म को भर देना, ठीक है, नहीं तो ये फॉर्म निकल जाएगा हाथ से। तो आपको मैं लगभग बातें बता दिया हूँ। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात, पैकेज, पैसा तो अच्छा मिलना चाहिए ना यार, और बहुत अच्छा पैसा है सर। छप्पन हज़ार सौ रुपये से एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये, ये इसका पे स्केल है, सेवन्थ पे स्केल है। और जो लेवल टेन है, मैट्रिक्स पे का जो लेवल है टेन है, तो एक अच्छा हैंडसम पैकेज है। और इसमें एक साल का ट्रेनिंग पीरियड भी रखा जा रहा है, ठीक है। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, during one year probation period, on successful completion of the probation period, the candidate will be absorbed as assistant engineer on the same scale. Training period में सैलरी कम नहीं है, उतना ही सैलरी मिलेगा, फिर आपको परमानेंट कर दिया जाएगा। प्रोबेशन के बाद एक साल ट्रेनिंग ट्रेनिंग में आप प्रोबेशन में रहेंगे, उसके बाद परमानेंट कर दिया जाएगा, असिस्टेंट इंजीनियर की पोस्ट आपको मिलेगा, ठीक है। और मेडिकल रीइंबर्समेंट और ये सब चीज़ें तो आपको पता ही है, पीएसयू में बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं यार, मेडिकल मिलता है, बहुत कुछ मिलता है, हर चीज़ के लिए पैसा आपको मिलेगा, ठीक है। सर्विस एग्रीमेंट बॉन्ड भी है इसका, बॉन्ड जो है ना पाँच लाख रुपए का बॉन्ड है। पढ़िए, the selected candidate will be required to execute a service agreement bond to successfully complete the prescribed probation period of one year and thereafter serve the organization for at least three year, that is overall four year. Bond आपको भरना है, आपको बॉन्ड भरना है मतलब आपको लगभग चार साल, मिनिमम चार साल आपको काम करना पड़ेगा, एक साल प्रोबेशन में, फिर तीन साल परमानेंट होने के बाद चार साल आपको काम करना है। अदरवाइज अगर इन बिटवीन आप छोड़ के जाते हैं तो आपको पांच लाख रुपए देने पड़ेंगे। The amount of bond for the candidate belonging to general OBC W S category five lakh rupees and two point five lakh rupees, मतलब ढाई लाख रुपए है for the candidate belonging S C S T P W D category plus applicable interest, इसका इंटरेस्ट भी है, है ना, समझ में आ रही है। तो चार साल आप रह जाओगे तो कोई बॉन्ड का सर्विस अमाउंट नहीं लगेगा, कोई बॉन्ड का पैसा नहीं देना पड़ेगा, उसके बाद छोड़ के जाओ कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन चार साल इन बिटवीन चार साल आप छोड़ के जाते हो तो आपको ये बॉन्ड अमाउंट आपको पे करना है। हेल्थ के जो हैं वो आपको स्टैंडर्ड्स फॉलो करने हैं, हेल्थ स्टैंडर्ड्स वगैरह सारे फॉलो करने हैं आपको। तो ये जो मेन चीज़ें थी, मेन जो इसका डिस्कशन था वो मैं आपको सारी चीज़ें डिटेल्ड में बता चुका हूँ, ठीक है। क्या क्या सिलेक्शन क्राइटेरिया है और इसमें बाकी आपको ये जो डिटेल्ड नोटिफिकेशन है ये आपको मिल जाएगा DVC की वेबसाइट पे आप जाएंगे, वहाँ से आपको डिटेल्ड नोटिफिकेशन इसका मिल ही जाएगा, ठीक है। ये इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं। जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हुआ है कल से ही, तीन दिसंबर से स्टार्ट हुआ है, ठीक है। और लास्ट डेट है इकतीस दिसंबर, तो इससे पहले पहले आप भर दो। मैं एक बार फटाफट से क्विक एक बार बता देता हूँ, इकतीस दिसंबर से पहले पहले फॉर्म भर देना है, तीन सौ रुपये फॉर्म का लगेगा। बहुत अच्छी खासी वैकेंसी है, ठीक है। GATE 2022 फॉर्म भरने से पहले देख लीजिएगा, बीटेक में सिक्सटी फाइव परसेंट या सिक्सटी परसेंट तो नहीं है। अगर आप अनरिजर्व से हैं sixty five, unreserved, OBC, non creamy layer, EWS sixty five percent और S C S T P W D sixty percent. भर दिया फॉर्म। अब जो सिलेक्शन होगा वो GATE 2022 का जो मार्क्स है उसका 85 परसेंट लिया जाएगा फाइनल मेरिट लिस्ट में। जीडी 50 नंबर का होगा उसका थ्री परसेंट लिया जाएगा और जो पर्सनल इंटरव्यू 50 नंबर का होगा उसका 12 परसेंट बना के कुल हंड्रेड हंड्रेड परसेंट बन गया। इससे आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। लेकिन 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 इसमें इंटरव्यू में आपको 50 परसेंट स्कोर मिनिमम अलग से करना है, मतलब इंटरव्यू का सेपरेट, पर्सनल इंटरव्यू का सेपरेट कट ऑफ है, तो आपको इंटरव्यू में 25 नंबर से ऊपर लाना है, तब जाके आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम आने वाला है। तो डियर एक बहुत अच्छा ऑर्गेनाइजेशन है, हैंडसम पे स्केल है, जाइए काम करिए, मज़ा आएगा, भरिए मज़े करिए, ठीक है। तो GATE 2022 वाले बच्चों के लिए फॉर्म है। इसी तरीके से डियर GATE 2023 2024 पे बहुत वैकेंसी अनाउंस होने वाली है, क्योंकि 2024 में इलेक्शन है, पता ही है आपको, इलेक्शन जब होते हैं तो वैकेंसी की भरमार है। आप देख लो इस साल बहुत सारी वैकेंसी आ गई, अगले साल भी आएंगी, उससे अगले साल भी आएंगी, ठीक है। और अभी अभी कल आपने आ, I R M S का भी नोटिफिकेशन पड़ा होगा, वो भी आ गया है, तो उसके बारे में मैं डिटेल एक वीडियो बनाने वाला हूँ, वो भी आप देखिएगा, इसी चैनल पे आपको मिल जाएगा। ओके डियर, इस फॉर्म के रिगार्डिंग अगर कोई भी दिक्कत आप कमेंट करिए, आप इस वीडियो के आ, जो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई करूँगा। Okay, thank you, good luck, thank you.